आज आपको क्रिप्टो की करंट मार्कीट न्यूज अपडेट्स देंगे शुरू करते हैं बेबी डोज से तो बेबी डोज ने 139 ट्रिलियन टोकन्स का बर्न किया है जो के एक बहुत बड़ा बर्न माना जाता है क्योंकि वापस कम्यूनिटी को स्ट्रॉंग करने और बुलरन के लिए एक तियारी हो सकती है इसके इलावा एथिरियम की बात करें तो एथिरियम की हालविंग होने वाली है जो मार्कीट में मिनी बुलरन लाने का सबब बन सकती है माई 23 को इसकी अपडेट्स मिल जाएंगी लेकिन ये मार्कीट में बहुत एहम साबित होगा स्पेशली उन कोईन्स और टोकन्स के लिए जो एथिरियम ब्लाकचेन पे बिल्ट इन है एपरिल के बाद माई में ETF अप्रूवल का बताया जाता है याद रहे ये ETF अप्रूवल एथिरियम की बात हो रही है ना के बिटकोईन की क्योंके बिटकोईन का अल्रेडी अप्रूवल आ चुका है 90% लोग कहते हैं कि एथिरियम ETF अप्रूवल हो जाएगा लेकिन जो भी हो इसमें मार्कीट अप या डाउन वाला सिच्वेशन दिखाएगी एथिरियम ETF अप्रूवल के बाद हम मार्कीट में पंप देखेंगे क्योंके सारे कोईन्स तब हमें भागते नजर आएंगे Standard Chartered Bank का कहना है कि एथिरियम यहां से बासानी 4000 डालर्स के मार्क तक चला जाएगा जो के एक आसान हदफ है इसके इलावा एक और एहम नियूज ये है कि मार्कीट में 46 पड़े वेल्स ने इंट्री की है क्योंके यहां मार्कीट में जब भी कोई डर के मारे या किसी वज़ा से बिटकोईन को सेल करता है तो बिटकोईन 49 या 40,000 डालर्स के मार्क से नीचे आता है तो बिटकोईन को purchase कर लिया जाता है क्योंके ये उनके लिए buying opportunity है आपको मार्कीट में स्टेबिलिटी हालविंग के बाद देखने को मिलेगी अब तक थोड़ा पंप डंप मार्कीट में नज़र आएगा आप कह सकते हैं कि मार्कीट थोड़ा बोरिंग रहेगी लेकिन दरम्यान में मिनी बुलरंस आते रहेंगे और अच्छे कोईन्स पंप होते रहेंगे जो आपको पैसा बनाने की अपर्चुनिटी देते रहेंगे हम उवीद करते हैं कि करन्ट मार्कीट न्यूस से रिलेटिड ये शौर्ट वीडियो आपके लिए वैल्यूएबल साबित होगी मजीद यूसफल कांटेंट देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सबस्क्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दे शुक्रिया